स्वाद अनुसार को सब्सक्राइब करें और सारे नए रेसिपी अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए आज की जो मेरे रेसिपी है वो शादी के मोके पर या तियोहारों के मोके पर बनाई जाती है और वो है इक स्विट डिश जिसे कहते हैं बासउन दी तो चलि बनाना शुरू करते हैं बासंदी तो सबसे पहले गेस आन करते हैं करिबन एक लिटर जितना दूध हमने लिया हुआ है बासुन्दी बनाने के लिए हमने फूल फेट मिल्क यूस किया है और हम इसे दीरी आज पे पकाएगे ताकि ये नीचे से चिपके ना जब तक दूद गरम होता है तब तक हम काजू और बदाम को रफली चौप कर लेते हैं बीच बीच में हम इसे चलाते रहेगे करीबन 15 से 20 मिनित तक इसे कॉंस्टन्ट गरम करते रहना है दूद अल्मोस्ट पक के आधा हो चुका है अब हम इसमें मिल्कमेट डेड़ करेगे अगर आपको मिल्कमेट का टेस्ट पसंद नहीं है तो आप शुगर भी एड़ कर सकते हैं दीरे दीरे हम मिल्कमेट डेड़ करेगे जब तक मिल्कमेट अच्छे से अंदर घुलता है तब तक हम इसमें काजू बदाम केसर और इलाइची पावडर एड़ करेगे आदा कब जितना काजू और बदाम जिसे हमने रफली चौप किया हुआ है यह केसर है करीबन दस से पंदरा छोटी छोटी टुकड़े इसमें डालेगे और आदा चम्मच इलाइची पावडर आप सबको अच्छे से मिक्स करेगे जैसे हमने केसर बासुंदी बनाई वेसे हम सीताफल बासुंदी भी बना सकते हैं सिफ गेस बंद करके सीताफल का पल्प निकालके हम यह इसमें एड़ करना है तो तयार है बासुंदी अब हम गेस बंद करते हैं और सव करते हैं तो तयार है केसर बासुंदी आप इसे फ्रीज में रखके ठंडा कीजिए और फिर ठंडा ठंडा सव कीजिए और मुझे कॉमेंट्स में लिख बेजिए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी एसी ही स्वाधिस्ट रेसिपी के लिए लाइक कीजिए शेर कीजिए और झाल